नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 1 दिसंबर 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के Explained page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। हमारे पास में दो आर्टिकल्स हैं, एक तो Quarter 2 GDP data से रिलेटेड है और एक हम देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से अभी ओपिनियन दिया है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, जानते हैं इसके बारे में डिटेल में। देखो, सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। बेसिकली एक मुद्दा है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जिसको गोडावन भी बोलते हैं, ठीक है, राजस्थान का ये स्टेट बर्ड है, तो बेसिकली इसकी प्रोटेक्शन को लेकर के बातचीत चल रही थी क्योंकि आ, मतलब हर साल बहुत सारे गोडावंस मर जाते हैं ना, ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड से इनकी डेथ हो जाती है और ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में है, एंडेंजर्ड बर्ड है। तो बेसिकली इसकी प्रोटेक्शन के लिए, एंडेंजर्ड भी किस कैटेगरी में, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, ओके, IUCN की रेड लिस्ट में, तो इसकी प्रोटेक्शन के लिए बातचीत चल रही थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई जब टाइगर्स की प्रोटेक्शन के लिए Project Tiger लॉन्च हो सकता है 1973 में, तो जीआईबी की प्रोटेक्शन के लिए क्यों नहीं आप प्रोजेक्ट जीआईबी लॉन्च कर दो। ठीक है, इस चीज़ के लिए राजस्थान और गुजरात सरकार को आ, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऑर्डर्स डिक्लेयर किए गए हैं कि जी जल्दी से जल्दी आप एक रिपोर्ट बना करके बताओ कि क्या किया जा सकता है जीआईबीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि अभी मेनली ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं, ये आप देख सकते हो, ये रहा, ठीक है, ग्रासलैंड्स में पाए जाते हैं मेनली। तो बोले इनको प्रोटेक्ट करने के लिए आप क्या प्लान कर सकते हो। ठीक है, तो जो चीफ सेक्रेटरी हैं उनको अपना प्लान देना होगा, राजस्थान और गुजरात के जो चीफ सेक्रेटरी हैं। जीआईबी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ओके, IUCN की रेड लिस्ट में। और अगर देखा जाए तो वैसे तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट मतलब साउथ एशिया में पूरे में मिलता था पहले ये, पर आज अगर देखा जाए ना तो केवल 10% ज्योग्राफिकल एरिया पर ही जीआईबीज आज के टाइम पे बचे हैं। तो मतलब बहुत ज़्यादा इनकी कमी आई है। ठीक है, और वैसे अगर इनकी फीचर्स की बात की जाए तो ये हैवीएस्ट बर्ड है जो कि उड़ सकता है। ठीक है, उड़ने वाले जितने भी बर्ड्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा हैवी बर्ड ये गोडावन ही होता है, जीआईबी होता है। ओके, जीआईबी जो है ये ग्रासलैंड्स में रहना पसंद करते हैं। ठीक है, ज़्यादा पेड़ पौधे नहीं होने चाहिए, ठीक है, घास के मैदान। और ये खाना पीना क्या पसंद करते हैं, ग्राउंड पे तो रहना है ही, बाकी इंसेक्ट्स, लिजार्ड्स, ग्रास सीड्स, इनको खा करके अपना टाइम पास करते हैं। बेसिकली जीआईबी एक फ्लैगशिप बर्ड स्पीसी है। इसका मतलब ये एक ऐसी स्पीसी है, अगर इसकी प्रोटेक्शन, अगर इसके नंबर्स राइज हो रहे हैं, इसका मतलब ग्रासलैंड की हेल्थ बहुत अच्छी है, ग्रासलैंड इकोसिस्टम की हेल्थ बहुत अच्छी है, ये शो करता है। तो फ्लैगशिप स्पीसीज बेसिकली यही शो करती हैं कि किस भी इकोसिस्टम में जो भी फ्लैगशिप्स की स्कीम आ रही है बार बार स्पीसी होगी, जितना उसका प्रोटेक्शन होगा, जितने उनके नंबर ज़्यादा होंगे, इसका मतलब उतना ही हेल्दी वो इकोसिस्टम है। ठीक है, अब सवाल ये है कि इंडेंजर्ड कैसे हो रहा है। इसमें देखो सबसे बड़ी बात क्या है, कि जब ये उड़ान भरते हैं ना, फ्लाइट लेते हैं, तो इनका दूर तक का जो विजन है वो कमज़ोर रहता है। तो जो पावर ट्रांसमिशन लाइंस होती हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने के लिए, उनमें ये उलझ जाते हैं और उसकी वजह से फिर इनकी वहाँ पर इलेक्ट्रिक शॉक लगने की वजह से इनकी डेथ होती है। ठीक है, बताया जा रहा है कि राजस्थान में हर साल 18 के लगभग ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स की हर साल डेथ होती है कॉलिजन विद पावर लाइंस की वजह से। सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी 2021 में ऑर्डर दिए थे, ठीक है, राजस्थान और गुजरात को कि भाई बात ऐसी है जहाँ जहाँ पर भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड रहते हैं वहाँ पर ये पावर लाइंस जो हैं वो ओवरहेड की बजाय उनको अंडरग्राउंड कर दो जिससे कि उनको बचाया जा सके। ठीक है, अब इसी चीज़ को लेकर के फिर से बात कह दी है वेंसडे को जब हियरिंग सुन चल रहे थे, छः हफ्तों का टाइम दिया है कि आप कैसे आप काम करोगे। ठीक है, गुजरात सरकार को, राजस्थान सरकार को ये कहा है। और इसके तरीके क्या हो सकते हैं, bird diverters, that means reflector like structure create कर दो कि जहां पर भी पावर लाइन सप्लाई के लिए पावर लाइन आपने डाल रखी है उधर उन बर्ड्स को, जी आई बीज को आने ही मत दो, उनको डाइवर्ट कर दो पहले ही। ठीक है, इसके अलावा लेंथ असेस की जाए कि कहाँ कहाँ किन एरियाज में जी आई बी ज़्यादा रहते हैं, उनको फिर अंडरग्राउंड बनाओ। फिर ये चीज़ यहाँ पे बताई गई है। ठीक है, तो मोटी मोटी जो चीज़ थी वो देख ली। नेक्स्ट है how to read GDP data. तो जानते हैं इसको पूरा डिटेल कैसे रीड करते हैं भाई GDP डेटा को। Ministry of Statistics and Programme Implementation, that means MoSPI, उसके द्वारा इकोनॉमिक डेटा रिलीज किया गया है 2022-23, मतलब Financial Year 23 के सेकंड क्वार्टर का। सेकंड क्वार्टर का मतलब जुलाई, अगस्त और सितंबर महीने में क्या परफॉर्मेंस रही है 2022 की अगर बात की जाए तो। ठीक है, तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जीडीपी ग्रोथ रेट तो रही है 6.3%। इसका मतलब 2021 का जो सेकंड क्वार्टर था, 2021 में जुलाई, अगस्त, सितंबर का जो तीन महीने का टाइम था, इसमें जो इकोनॉमी की परफॉर्मेंस थी जीडीपी वाइज, उसमें 6.3% की ग्रोथ देखने को मिली है। अगर हम पिछले साल को इस साल से कंपेयर करें तो, तो इस साल ग्रोथ अच्छी रही है 6.3%। ओके, इसके अलावा एम मोस्पी के द्वारा जो डेटा रिलीज किया जाता है वो सिर्फ जीडीपी का नहीं किया जाता, जीवीए का भी किया जाता है। जीवीए का मतलब होता है ग्रोस वैल्यू एडेड। ठीक है, तो इसमें भी बताया गया है कि 5.6% जो है उस वो ग्रोथ हुई है जीवीए में। अगेन वही ईयर ऑन ईयर, मतलब जुलाई, अगस्त, सितंबर 2021 के महीने में जो जीवीए की रिपोर्ट आई थी, डेटा आया था, उसके कंपैरिजन में इस साल का जीवीए का डेटा जो इन तीन महीनों का आया है जुलाई, अगस्त, सितंबर 2022 का, उसमें 5.6% ग्रोथ रेट देखी गई है। अब सवाल यह है कि ये कैलकुलेट कैसे होते हैं, और यहाँ पे जीडीपी तो 6.3% जा रही है और जीवीए 5.6% जा रहा है, तो ये डिफरेंस क्यों, ये हम समझते हैं थोड़ा। देखो, सबसे पहले तो जीडीपी का मतलब क्या होता है वो समझिए। देखो, जीडीपी का मतलब होता है कि किसी भी कंट्री में, कंट्री का मतलब एक ज्योग्राफिकल एरिया जिसकी बाउंड्रीज हैं, ठीक है, उस कंट्री में एक गिवन पीरियड, जो कि नॉर्मली एक साल लिया जाता है, किसी भी कंट्री में एक गिवन पीरियड में कितने फाइनल गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं, उन फाइनल प्रोड्यूस, प्रोड्यूस हो रहे हैं या फिर ये मानो कंज्यूम हो रहे हैं, ठीक है, तो उनकी आप वैल्यू निकाल लो, मॉनेटरी वैल्यू निकाल लो और उसको ऐड कर दो।
ठीक है, या तो आप कह दो कि भाई प्रोडक्शन कितना हो रहा है या फिर खरीदारी कितनी हो रही है, दोनों में से जो भी आपको लेना चाहिए। हम प्रोडक्शन को ले सकते हैं, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में किसी कंट्री में कितना फाइनल गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ, उसका मॉनेटरी वैल्यू ऐड अगर कर दें तो वो उस कंट्री की जीडीपी कहलाती है, ठीक है। तो इस तरीके से जीडीपी जो है वो टोटल एक्सपेंडिचर को शो करती है कि एक कंट्री में कितना क्या एक्सपेंडिचर हो रहा है, क्योंकि खर्च करोगे वही तो खरीदोगे, खरीदोगे इसका मतलब प्रोडक्शन हो रहा है, इसलिए इस तरीके से कैलकुलेशन हो सकती है। अब देखो जीडीपी ग्रोथ को जब हम मेजर करते हैं ना, तो चार इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स होते हैं। उन चार पैरामीटर्स को अगर देखें जो कि जीडीपी में अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, तो सबसे पहले आता है private final consumption expenditure, PFCE। That means Indians के द्वारा जितने भी अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं प्राइवेट कंजम्पशन की, उसके लिए कितना पैसा खर्च किया जा रहा है, ठीक है, एक तो ये कंपोनेंट है। दूसरा government final consumption consumption expenditure या जीएफसीई, इसका मतलब सरकार के द्वारा सरकार के द्वारा सैलरीज में या कोई भी काम किया जा रहा है उसमें पैसा जो खर्च किया जाता है वो इस पैरामीटर के अंडर आ जाएगा। और तीसरा पैरामीटर होता है ग्रोस फिक्स्ड कैपिटल एक्सपेंडिचर, मतलब कि इन्वेस्टमेंट कितना आ रहा है, प्रोडक्टिव कैपेसिटी इंक्रीज करने के लिए कितनी क्या नई फैक्ट्रीज इंडस्ट्रीज लग रही हैं, बिजनेस फॉर्म्स में कितना इन्वेस्टमेंट आ रहा है वो, या रोड गवर्नमेंट के द्वारा रोड बिल्डिंग ये बनाना, ब्रिज बनाना, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, वो सारा इसमें आ जाता है। और फिर चौथा पैरामीटर आता है दैट इज नेट एक्सपोर्ट, कि भाई आप एक्सपोर्ट कितना करते हो, इंपोर्ट कितना करते हो, दोनों का डिफरेंस। तो हम अगर एक्सपोर्ट ज़्यादा करें तो नेट एक्सपोर्ट प्लस में आ जाएगा, और अगर एक्सपोर्ट कम करें इंपोर्ट ज़्यादा करें तो नेगेटिव आ जाएगा। तो इंडिया के लिए तो देखो नेट एक्सपोर्ट हमेशा माइनस में ही आता है, क्योंकि हम एक इंपोर्ट डिपेंडेंट कंट्री हैं। तो ये तो कैलकुलेशन होगी जीडीपी की। अब जीवीए कैलकुलेट करना है ना, तो जीवीए देखो कैलकुलेट किया जाता है सेक्टर वाइज। सेक्टर का मतलब क्या हो गया, एग्रीकल्चर सेक्टर क्या कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर क्या कर रहा है, सर्विस सेक्टर में क्या परफॉर्मेंस है, माइनिंग में क्या हो रहा है, फिशरी में क्या हो रहा है, वो सारा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जीडीपी में तो हम डिमांड साइड की कैलकुलेशन करते हैं और जीवीए में हम करते हैं सप्लाई साइड की, प्रोडक्शन कितना हो रहा है, ठीक है। तो आरबीआई जो है ना वो जीवीए का डेटा यूज करता है जब भी कोई कैलकुलेशन करनी होती है। और कैलकुलेशन करने का तरीका क्या होता है कि जीवीए कैलकुलेट की जाती है जो भी final goods and services produce हो रहे हैं ना अलग अलग सेक्टर के हिसाब से, उनका आप आउटपुट वैल्यू कैलकुलेट कर लो और उसमें से इंटरमीडिएरी इनपुट्स हैं उनको माइनस कर दो, क्योंकि आपको पता है ना कि नहीं तो डबल काउंटिंग हो जाएगी। कैसे, मान लो कि एक प्रोडक्ट बनाना है बिस्किट, बिस्किट बनाने का तरीका, पहले बिस्किट को बनाने के लिए चाहिए आटा, फ्लोर, फ्लोर के लिए क्या चाहिए हमें वीट, और वीट के लिए क्या चाहिए हमें बहुत सारी मशीनरी की रिक्वायरमेंट है, फर्टिलाइजर, बिजली, इनकी रिक्वायरमेंट है। तो यहां पर अगर हम एक तो बिस्किट की वैल्यू कैलकुलेट करें, आटे की वैल्यू कैलकुलेट करें, और वीट की वैल्यू कैलकुलेट करें। तो ऐसे में आपने वीट को तो एक दो तीन बार काउंट कर लिया, आटे को दो बार काउंट कर लो, बिस्किट एक बार काउंट कर रहे हो। तो इसको क्या करना पड़ेगा कि बिस्किट की जो फाइनल वैल्यू है ना, उसमें से आटे की और वीट की जो वैल्यू है, इंटरमीडिएट जो गुड्स आ रहे हैं उनकी वैल्यू को माइनस करना पड़ेगा, नहीं तो डबल काउंटिंग हो जाएगी। समझ गए, दो बार काउंट हो जाएगी चीज़ें, दो या दो से ज़्यादा बार। तो इसका तरीका क्या है कि जीवीए सेक्टर, किसी भी सेक्टर का कैलकुलेट किया जाता है तो आउटपुट जो भी होता है उसकी वैल्यू माइनस इंटरमीडिएरी इनपुट्स हैं उनको हटा दो, और इससे आपको पता पड़ जाता है कि कितना वैल्यू एडिशन हुआ है एक्चुअल में किसी भी प्रोडक्ट को तैयार करने में। अब इसमें देखो जो ये वैल्यू एडिशन होता है ये किस किस की वजह से होता है, प्रोडक्शन, लेबर और कैपिटल। ठीक है, प्राइमरी फैक्टर्स में फिर इसको डिवाइड कर दिया जाता है। जीवीए कैलकुलेट होता है सेक्टर वाइज, फिर उसमें आप वैल्यू ऑफ आउटपुट कैलकुलेट करते हो जिसमें से इंटरमीडिएट इनपुट्स को माइनस कर देते हो, फिर आप जो भी वैल्यू एडिट्स मतलब जो फाइनल आपने कैलकुलेशन कर ली उसको आप डिवाइड करते हो किसमें, प्राइमरी फैक्टर्स जो कि कौन कौन से होते हैं, प्रोडक्शन, लेबर और कैपिटल में। अब जीवीए से क्या पता पड़ता है कि एक एक सेक्टर का आइडिया लग जाता है सेपरेटली कि कौन सा सेक्टर अच्छा परफॉर्म कर रहा है, कौन सा स्ट्रगल कर रहा है। जीडीपी में इतना डिटेल में नहीं पता पड़ता, तो ठीक है, इकोनॉमी के हालात समझने के लिए जीवीए थोड़ा जानना जरूरी होता है। अब सवाल यह है कि जीवीए और जीडीपी में रिलेशन है कुछ? बिल्कुल है। क्या रिलेशन है? GDP is equals to GVA plus taxes earned by government minus subsidies provided by government. ये सिंपल फार्मूला है। अगर आपको जीडीपी कैलकुलेट करनी है तो जीवीए में गवर्नमेंट के द्वारा जो टैक्स लिए जाते हैं वो ऐड कर दो और गवर्नमेंट के द्वारा जो सहायता दी जाती है, सब्सिडी दी जाती है, उसको माइनस कर दो, जीडीपी आ जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, अगर सरकार के द्वारा टैक्सेस ज्यादा ले लिए गए और सब्सिडीज कम दे दी गई तो इसका मतलब जीडीपी बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? जीवीए तो है जो है, पर टैक्सेस ज्यादा है, सब्सिडीज है कम, तो इसका मतलब क्या हो गया, ऑटोमेटिकली जीडीपी बढ़ा कि नहीं? यही फैक्टर है। अब की बार जीडीपी तो है, उसकी ग्रोथ रेट तो ज्यादा है 6.13 और जबकि जीवीए की रेट है 5 पॉइंट समथिंग, जो अभी दिखाता हूं। ये देखो आप यहाँ पे 6.3% तो जीडीपी ग्रोथ रेट रही है और जीवीए की 5.6%। इसके पीछे कारण क्या है, जीवीए तो है जो है, पर टैक्सेस ज्यादा ले लिए, सब्सिडीज कम हुई। इसका मतलब क्या हो गया, जीवीए में आपने एडिशन ज्यादा कर दिया तो जीडीपी ऑटोमेटिकली ज्यादा मिलेगी कि नहीं? यही वजह है कि जीवीए कम कैलकुलेशन दिखाई दे रही है। और यही अगर Quarter 2 की एब्सोल्यूट टर्म्स में देखो तो जीडीपी तो कितनी आई है, अड़तीस लाख सोलह हजार पांच सौ अठहत्तर करोड़, और जीवीए कितना आया है, पैंतीस लाख पांच हजार पांच सौ निन्यानवे करोड़। क्लियर है ये चीज? अब देखो जीडीपी डेटा है ना, इसको यूज किया जाता है इंटरनेशनली कंपैरिजन के लिए, ठीक है, क्योंकि जीवीए तो क्या है, किसी कंट्री में एग्रीकल्चर डोमिनेट करती है, किसी में इंडस्ट्री डोमिनेट करती है, किसी में सर्विस डोमिनेट करती है। अब इनको आप दूसरे कंट्री से कंपेयर करो तो कोई जरूरी थोड़ा ना दूसरे कंट्री में भी एग्रीकल्चर उतना ही कंट्रीब्यूट करता है जितना कि इंडिया में करता है, है कि नहीं? तो ऐसे में इसके लिए एक रेफरेंस स्टैंडर्ड क्या लिया जाएगा, जीडीपी। ठीक है, तो जीडीपी एक स्टैंडर्ड मेथड है जिसके बेसिस पे इकोनॉमिक ग्रोथ को पता किया जाता है, दूसरे कंट्रीज के साथ में कंपेयर करना भी बड़ा आसान रहता है।
अब देखो जीवीए डेटा शो क्या कर रहा है, Quarter 2 की बात करें तो बिगेस्ट न्यूज़ क्या है कि जीवीए डेटा में ये बताया जा रहा है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है ना, ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। अब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर आपको पता है जॉब क्रिएशन में बहुत बड़ा काम करता है। जो लोग भी एग्रीकल्चर के काम को छोड़ के शहरों में आते हैं उन लोगों को फिर बाद में नौकरी कहाँ मिलती है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में। पर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ही अगर कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो फिर कहाँ से जॉब मिलेगी, this is the big point. एक तो ये पॉइंट आ रहा है। इसके आगे इसके आगे एक पॉइंट ये आ रहा है कि इंडियन मैन्युफैक्चरिंग जो है ना पिछले छः सालों में ज़्यादा स्ट्रगल कर रही है। ठीक है, छः साल का मतलब 2016, 2016 का मतलब समझ गए, डीमोनेटाइजेशन, ये पॉइंट आ गया यहाँ पे। फिर जीएसटी, फिर कोविड। फिर दूसरे सेक्टर्स की बात करें तो जैसे सर्विस सेक्टर में ट्रेड, होटल्स, ये ग्रोथ अच्छी दे रहे हैं, जॉब क्रिएट भी कर रहे हैं, ठीक है, पर वही है कि ग्रोथ केवल 2% की है 2021 के कंपैरिजन में। माइनिंग की, क्वेरिंग की, इनकी बात करें, ये कॉन्ट्रैक्ट कर गया। और पॉजिटिव स्टोरी कहीं से आ रही है तो वो है एग्रीकल्चर, जिसमें फॉरेस्ट्री, फिशिंग ये भी इंक्लूडेड है। इसमें 4.6% की ग्रोथ रेट देखी गई है इस क्वार्टर में। ये डेटा इतना काम का नहीं है, बस कंपैरिजन एक एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से हो सकता है आपके आंसर राइटिंग में हेल्प कर जाए ये चीज़ें। ठीक है, GDP डेटा, ये तो जीवीए शो कर रहा था, अब जीडीपी क्या शो कर रही है? देखो जीडीपी की बात ऐसी है कि हमारे यहाँ पे जो जीडीपी में सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन आता है ना, वो है प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। मतलब हम लोग यहाँ पर भारत की विद इन बाउंड्रीज रह करके कितना खर्चा कर रहे हैं, वो जीडीपी कैलकुलेशन में कितना कंट्रीब्यूट करता है, 55%। बहुत बड़ा ये की फैक्टर है ये जीडीपी कैलकुलेशन में। और इसकी अगर बात करें तो अभी फिलहाल देखा जाए तो डिप्रेस्ड देखा गया है, क्योंकि पैसा ही नहीं है लोगों के पास में, हमें हमारे पास ही नहीं है भाई, कहाँ खर्चा कर रहे हो आप लोग, खुद देख लो घर पे कि, कि आज के 3-4 साल पहले क्या खर्चे होते थे, अब कहाँ होते हैं। ठीक है, तो ये रिड्यूस हुआ है। दूसरा एक्सपेंडिचर टुवर्ड्स इन्वेस्टमेंट, दूसरा मेन कंट्रीब्यूटर अगर देखें जीडीपी कैलकुलेशन में तो वो आता है आपका इन्वेस्टमेंट, 33% वेटेज इसका होता है, 55% तो किसका हो गया, प्राइवेट कंजम्पशन का, और दूसरे पे आ गया इन्वेस्टमेंट। ठीक है, तो प्राइवेट कंजम्पशन की अगर बात करें तो इसमें पास्ट ईयर के कंपैरिजन में हेल्दी बताया, सॉरी करेक्शन कर लेना, ठीक है, थोड़ा सा, हाँ आपकी बार थोड़ा इंप्रूव हुआ है, ऐसा नहीं कह सकते, ठीक है, थोड़ा करेक्शन कर लेना भाई, इमोशन इमोशन में कुछ निकल जाए तो ओके। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर की बात करें तो इसमें भी आप देख सकते हो 2020 से लेकर 2021 के बीच में इन्वेस्टमेंट भी राइज हुआ है पिछले 3 पीरियड में। पर वही चीज़ है कि कहीं ना कहीं हमें वो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के चक्कर में रिडक्शन भी देखने को मिलता है। ठीक है, कैसे federal reserve interest rate rise करते तो पैसा निकल के जाता ना, ऐसे ही। इसके अलावा बिगेस्ट सरप्राइज कहाँ से मिला है जीडीपी में, गवर्नमेंट का जो इन्वेस्टमेंट होता है ना उसमें कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है। ठीक है जी, और ये जीडीपी कैलकुलेशन में कितना पार्टिसिपेशन देता है अपना, 10 टू 11%। और फिर बच गया जीडीपी कैलकुलेशन में last component, that is net export data. Net export में तो भैया इंडिया नेगेटिव रहता है क्योंकि हम इंपोर्ट बहुत ज़्यादा करते हैं। तो इस तरीके से जीडीपी कैलकुलेट की जाती है, ठीक है ना। तो हो सकता है इसमें प्रीलिम्स में बेसिक से एकदम क्वेश्चन आ जाए, ध्यान रखना थोड़ा इसका।
फिर एक ही आर्टिकल है चाइना में एंगर क्राइसिस, ये जो चल रहा है इसके पीछे कारण क्या है। एक तो देखो वीगर मुस्लिम्स का जो मुद्दा है उसकी वजह से, एक है जो जीरो कोविड पॉलिसी के चक्कर में लॉकडाउन लगा रखे हैं उसके खिलाफ में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, उन्हीं को बड़ी माइन्यूट डिटेल्स में बताई हुई है, तो इसको तो एक बार आप खुद से ही पढ़ लेना क्या है इसके पीछे की पूरी स्टोरी। ठीक है, मेन स्टोरी तो आपको पता ही है जो हमने एडिटोरियल में देखा था कि एक अपार्टमेंट में आग लग गई जीरो कोविड पॉलिसी के चक्कर में, फिर वहाँ पे पहुँच नहीं पाया था फायर ब्रिगेड, आग लग गई, वहाँ पे परेशानी बहुत ज़्यादा हो गई, फिर बाद में लोगों को ऊपर नाराज़गी आ गई और बहुत सारी अलग अलग सिटीज़ में लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। Even Chinese president Xi Jinping से रेजिग्नेशन तक की डिमांड कर दी। अब ये तो गनीमत है कि एक अथॉरिटेरियन डिक्टेटर रिजीम में वहाँ पर से रिपोर्ट्स निकल के आ रही हैं, वीडियोज़ वायरल हो रही हैं, ये भी बहुत मुश्किल होता है। नहीं चाइना के अंदर ही अंदर क्या हो रहा है किसी को पता नहीं है, पर वही चीज़ है भाई, सोशल मीडिया का ज़माना है, लोग बड़े अवेयर रहते हैं अपने राइट्स को लेकर के। ठीक है जी, तो ये मुद्दा था, मेन मेन डिस्कशन यहीं पे ख़त्म है। Thank you very much.